गुड इवनिंग फ्रेंड, स्वागत है आपका tricky Himachal YouTube channel पे। आज हमारी डेली जीके की 14th क्लास है। इस वीडियो के सारे के सारे क्वेश्चन आपके हिमाचल एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, हिमाचल प्रदेश में तेरहवीं विधानसभा के चुनाव कब प्रस्तावित हुए थे? तो ये हुए थे हमारे 2017 में। अभी जो है हिमाचल में बीजेपी की सरकार है और हिमाचल के मुख्यमंत्री है जयराम ठाकुर जी, जो कि बिलोंग करते हैं डिस्ट्रिक्ट मंडी से। तो ये जो हमारी विधानसभा है, ये कौन से नंबर की विधानसभा है? ये है तेरहवें नंबर की विधानसभा, जिसके चुनाव हुए थे 2017 में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि मेला कहाँ पर मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय शिवरात्रि मेला जो है वो मंडी में मनाया जाता है, काफ़ी फेमस है हिमाचल प्रदेश की तरफ से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाथपा झाकड़ी परियोजना किस नदी पर है? तो ये काफ़ी बड़ी परियोजना है हिमाचल सरकार की। तो ये है हमारी सतलुज नदी पे, और जिसकी की कुल कैपेसिटी है 1500 मेगावाट, और ये पड़ती है डिस्ट्रिक्ट किन्नौर में। और ये परियोजना जो है नाथपा झाकड़ी परियोजना, इसमें जो है वो विश्व बैंक का भी काफ़ी बड़ा योगदान रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संस्कृत साहित्य में बिपाशा किस नदी का नाम है? आपको कई बार क्वेश्चन ये आता है कि ब्यास का पुराना नाम क्या है, और कई बार आपको इनडायरेक्टली वे में पूछ सकते हैं कि बिपाशा का जो संस्कृत साहित्य में बिपाशा जो है वो किसका नाम है? तो बिपाशा जो है वो ब्यास नदी का नाम है, जो कि डिस्ट्रिक्ट कांगड़ा से बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राजा भूरी सिंह ने भूरी सिंह संग्रहालय की स्थापना कब की थी? तो राजा भूरी सिंह जी ने स्थापना की थी 1908 में, और जो भूरी सिंह संग्रहालय है ये है हमारा डिस्ट्रिक्ट चंबा में। भूरी सिंह संग्रहालय जो है वो डिस्ट्रिक्ट चंबा में है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बिलासपुर में भूमि बंदोबस्त अभियान कब शुरू हुआ था? तो बिलासपुर में भूमि बंदोबस्त अभियान जो है वो 1930 में शुरू हुआ था। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन, चंबा के किस मेले में सिर्फ स्त्रियां ही भाग लेती हैं? तो चंबा का एक मेला ऐसा है जहां पे सिर्फ स्त्रियां भाग लेती हैं, पुरुष कोई भाग नहीं लेता। तो वो है हमारा सूही का मेला। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, एलाइड सर्विसेज में पूछा गया है ये। तो सूही का मेला जो है वो डिस्ट्रिक्ट चंबा में होता है और जिसमें सिर्फ स्त्रियां ही भाग लेती हैं। इसका जो उद्देश्य क्या था कि एक चंबा की रानी थी सुनैना, जिसने पानी की समस्या को आत्म बलिदान दे दिया था। उस टाइम पे पानी की समस्या चली थी, पानी की किल्लत थी, और उन्होंने आत्म बलिदान दे दिया था। उन्हीं की याद में जो है ये मेला मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुगली शब्द किस खेल से संबंधित है? तो आपको पता ही होगा गुगली जो है वो क्रिकेट से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रसिद्ध भारतीय महिला एथलीट पीटी उषा की आत्मकथा का क्या नाम है? काफ़ी फेमस है ये। जो हमारे महिला एथलीट हैं पीटी उषा, उनकी जो आत्मकथा है उसको नाम दिया गया है गोल्डन गर्ल। काफ़ी important question है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोलो खेल का प्रचलन भारत के किस राज्य में हुआ था? तो पोलो जो है वो भारत के मणिपुर राज्य में जो है वो काफ़ी अच्छी तरह से प्रचलित हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ पर अवस्थित है? तो ग्रीन पार्क स्टेडियम जो है वो कानपुर में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कनाडा का राष्ट्रीय खेल क्या है? तो कनाडा का राष्ट्रीय खेल है आइस हॉकी। काफ़ी important question है, खेल से रिलेटेड एक क्वेश्चन जो आपको हर exam में देखने को मिल जाएगा। आपने कमेंट में बताना है कि इंडिया का जो है वो राष्ट्रीय खेल क्या है, आपने ये हमें कमेंट करके बताना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दालें किसका एक अच्छा स्रोत है? जनरल साइंस का क्वेश्चन है। अब आपको डेली जो है वो इंडिया जी के, एच पी जी के और जनरल साइंस के क्वेश्चन भी प्रोवाइड करवाए जाएंगे। तो क्वेश्चन है, दालें किसका एक अच्छा स्रोत है? तो वो सबसे अच्छा स्रोत होती है प्रोटीन का। दालों में जो है वो प्रोटीन प्रचुर मात्रा में पाई जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुयान के टायरों में कौन सी गैस भरी जाती है? काफ़ी important question है ये। ये क्वेश्चन जो होते हैं ये थोड़े से कंफ्यूज करने वाले होते हैं। तो वायुयान के टायरों में जो है वो हीलियम गैस जो है वो भरी जाती है। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। हमारी डेली छः बजे जो है वो जीके की वीडियो आती है, तो उसको सपोर्ट करें। जय हिंद, जय भारत।